दक्षिण अफ्रीका और भारत के बीच खेली गई तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मैच में दक्षिण अफ्रीका ने भारत को हराकर एक एक से सीरीज बराबर करा लिया। आपको बता दें, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। भारत की तरफ से शिखर धवन ही एकमात्र ऐसे बल्लेबाज रहे जिन्होंने दक्षिण अफ्रीकी गेंदबाजों का डटकर मुकाबला किया। धवन ने आउट होने से पहले 25 गेंद पर चार चौके और दो छक्के की बदौलत 36 रनों की पारी खेली। दोस्तों, अगर आपको भी धवन की बल्लेबाजी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दरअसल भारत के हार की सबसे बड़ी वजह रही दूसरे सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा का न चलना। रोहित एक बार फिर बड़ी पारी खेलने में नाकाम रहे और मात्र नौ रन बनाकर चलते बने, जबकि पिछले मैच में बहत्तर रनों की शानदार पारी खेलने वाले Virat Kohli का भी बल्ला खामोश रहा। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने कुछ देर तक संघर्ष जरूर किया, लेकिन एक बार फिर वही पुरानी गलती, ऋषभ पंत सस्ते में विकेट गंवा बैठे। इसके बाद श्रेयस अय्यर और कृणाल पांड्या भी जल्द ही निपट गए। श्रेयस ने पांच रन बनाए, जबकि कृणाल पांड्या मात्र चार रन। आखिरी में ऑलराउंडर बल्लेबाज Hardik Pandya और रविंद्र जडेजा से एक उम्मीद जगी कि शायद दोनों तूफानी बल्लेबाजी कर भारत को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचा दे, लेकिन पांड्या और जडेजा भी तेज तर्रार पारी खेलने में नाकाम रहे। जडेजा ने 17 गेंद पर 19 रन बनाए, जबकि Hardik Pandya 18 गेंद पर 14 रन। भारतीय टीम 134 रन पर सिमट गई। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरे दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाजों ने भारतीय गेंदबाजों को जमकर धोया और एक विकेट के नुकसान पर दक्षिण अफ्रीका ने सत्रहवें ओवर में आसानी से लक्ष्य हासिल कर लिया। खास तौर पर क्विंटन डिकॉक की तूफानी बल्लेबाजी देखकर कप्तान Virat Kohli और Hardik Pandya मैदान पर ही फफक कर रो पड़े। दक्षिण अफ्रीकी कप्तान क्विंटन डिकॉक ने बावन गेंद पर छह चौके और पांच छक्के की बदौलत उन्यासी रनों की पारी खेली। दोस्तों, आपको क्या लग रहा, आखिर भारत से कहां चूक हुई? क्या भारतीय बल्लेबाजों का ओवर कॉन्फिडेंस हार का कारण बना? कमेंट बॉक्स में अपना जवाब जरूर बताएं।